Hi friends, welcome to Rekha Sanju kitchen corner. Friends, आज हम बनाएंगे bharva krela, और वो भी बिल्कुल easy recipe से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ले लिए हैं आधा के जी करेले। इनको धोकर मैंने अच्छे से सूखे कपड़े से साफ़ कर लिया है। तो देखिए, इस तरह से हम इन्हें बीच में से काट लेंगे, हम इन्हें छीलना नहीं है। बीच में से इस तरह से कट लगाकर हम इनके बीज निकाल देंगे। फ्रेंड्स, करेले को हमने काट कर इसलिए लिया है क्योंकि पूरा करेला कई बार सब लोग नहीं खा पाते और वह वेस्ट हो जाता है, तो इसे हम काट कर बना रहे हैं। आप चाहें तो इस तरह से पूरे करेले में कट लगाकर इसके बीज निकाल कर इसे भी भरकर बना सकते हैं। आप करेले को साबुत या काट कर जैसे आपको सही लगे वैसे बनाएं। अब हम इनके बीज निकाल कर और इन्हें काट कर तैयार कर लेंगे। तब हम इसमें थोड़ा नमक लगाकर इसे 20 मिनट के लिए धूप में रखेंगे ताकि इसका कड़वापन निकल जाए। अगर आप धूप के टाइम नहीं बना रहे हैं तो आप गुनगुने पानी में थोड़ा नमक डाल लीजिए और उसमें इन करेलों को 20 मिनट के लिए भिगो कर रख दीजिए, उससे भी इनका कड़वापन निकल जाएगा। तो देखिए, हमने सारे करेले काट लिए हैं। तो नेक्स्ट 20 मिनट के बाद हमने पैन में mustard oil गरम कर लिया है और इसमें हम ये करेले डालकर फ्राई करेंगे। mustard oil में बनाने से करेले में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो किसी भी ऑयल में बना सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से हमने बारी-बारी से सारे करेले पैन में डाल दिए हैं और हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पर तलना है। मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे ताकि करेले जले नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो देखिए, पहले से करेले का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। करेले को उल्टते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए, करेले को अच्छे से फ्राई करने में कम से कम 15 मिनट ज़रूर लग जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, करेला अच्छे से फ्राई हो गया है। हमें इसे और फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये बहुत क्रिस्पी हो जाएगा। इसे हम बारी-बारी से इस तरह से निकाल लेंगे। अच्छे से छान कर निकालना है। तो देखिए, बारी-बारी से हमने सारे करेले निकाल लिए हैं और हम पैन में से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देंगे। मसाला बनाने के लिए हमने बस 2 चम्मच ऑयल लिया है। इसमें मैंने डाल दिया 1 चम्मच सौंफ। सौंफ की तासीर काफ़ी ठंडी होती है और इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा करेले में। सौंफ चटक जाए तो हमने इसमें डाल दिया है प्याज। फ्रेंड्स, मैंने ये 3 बड़े प्याज बिल्कुल बारीक चॉप करके लिए हैं और मीडियम फ्लेम पर हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। प्याज को अच्छे से भूनना है ताकि उसका अच्छा सा टेस्ट आए। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज काफ़ी ब्राउन हो गया है पहले से। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। थोड़ी सी मैंने डाल दी है लाल मिर्ची, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी हमने डाल दी है हल्दी और थोड़ा सा हमने इसमें डाल दिया आमचूर पाउडर। और सारे मसाले अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस बंद करेंगे और इस मसाले को ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम इसे करेले में भरेंगे।
तो देखिए, मसाला पहले से थोड़ा ठंडा हो गया है। तो अब हम इस मसाले को सभी फ्राई किए हुए करेलों में बारी बारी से भर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, बिना झंझट के मिनटों में ही भरवा करेले बनकर तैयार हैं और इस रेसिपी से करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।